नमस्कार साथियों, स्वागत है उत्कर्ष इंजीनियर्स परिवार पर। जी हां, यदि आप लोगों ने सफलता प्राप्त करने के लिए सोचना शुरू कर दिया है तो यही जो आप लोगों की सोच है ये सफलता की पहली सीढ़ी होता है। और यदि अपने आप ने नींद में अपना समय गंवार रहे हैं या गुजार रहे हैं तो आप लोग एक ध्यान रखना यहां पर कि कहीं मंजिल भी आप लोगों का ख्वाब ना बन जाए। जी हां, मैं किशोर यादव यहां पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे, तरह तरह के डिस्कशन चलते हैं, क्या engineering के अंदर Scope है, engineering में Scope नहीं है, क्या मुझे engineering करनी चाहिए या engineering के बाद में मुझे जॉब मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो वो डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं। कुछ बच्चों के मन में डाउट भी रहता है कि मैं पॉलिटेक्निक करूं या फिर मैं बीटेक करूं, मतलब डिप्लोमा करूं या फिर बीटेक करूं। तो ये चीजें हैं, मैं डिग्री के बाद की या डिप्लोमा के बाद की कहानी आप लोगों को बताने वाला हूं। यहां पर जो विद्यार्थी बीटेक अभी अभी कंप्लीट की है या जिन्होंने डिप्लोमा अभी अभी कंप्लीट किया है, उनके लिए पूरे भारतवर्ष के अंदर, पूरे भारतवर्ष के अंदर अलग-अलग प्रकार की यहां पर जॉब निकलती है। अलग-अलग स्टेट्स यहां पर अलग-अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ में जॉब निकालते हैं। यदि हम लोग बात करें मुख्य रूप से कौन-कौन सी वैकेंसीज आप लोगों की यहां पर निकलती है, तो आप लोगों को पता होगा जो सबसे ज्यादा अभी ट्रेंड में चल रही है या बच्चे जिसके पीछे आप लोग की तैयारी कर रहे हैं वो है आप लोगों का ssc je एग्जामिनेशन। जी हां, पिछली बार 2800 वैकेंसी आई थी, इस बार लगभग लगभग 1324 वैकेंसी के आसपास ये डाटा बढ़ेगा, एसएससी ने बोला है आप लोगों का यहां पर। तो यहां पर ssc je जो है वो मेन स्ट्रीम का आप लोगों का कोर्स होने वाला है। और सबसे खास बात यह है कि इसके अंदर डिग्री और डिप्लोमा वाले दोनों छात्र आप लोग के एलिजिबल होते हैं। और साथ ही साथ भूलना मत मेरे दोस्तों, कयासों का साल है, चुनाव का साल है, तो आरआरबी जेई भी आप लोगों का दूर नहीं है। जी हाँ, ये दो मोटी मोटी वैकेंसी जो है आप लोग की वो डिग्री और डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए इस बार आप लोग की अनाउंस, ये तो अनाउंस हो चुकी है आप लोग की, और ये अनाउंस होने के कयास लगाए जा रहे हैं और पूरे पूरे चांसेस हैं आप लोग के यहाँ पर कि ये वैकेंसी इस साल अनाउंस हो जाएगी। और साथ ही साथ अलग-अलग डिपार्टमेंट है, जैसे राजस्थान का अधीनस्थ बोर्ड है उसके अंदर आप लोग के डिग्री और डिप्लोमा के एग्जाम की डेट भी दे दी है इन्होंने, जनवरी 2024 आप लोग की। इसका मतलब इसकी भी बम्पर वैकेंसीज अनाउंस होने वाली है, आने वाली है आप लोग की। डेट दे दी एग्जाम की आप लोग की।
और आरपीएससी एई, आरपीएससी एई जो है वैकेंसी डिग्री वालों के लिए आप लोगों की वैकेंसी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वैकेंसी है, गजेटेड पोस्ट है। आरपीएससी के अंदर चौवन सौ ग्रेड पे की पोस्ट है, बहुत शानदार पोस्ट है। इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल तीनों के लिए इसके अंदर पोस्ट रहती है आप लोगों का। साथ ही साथ हाउसिंग बोर्ड की वैकेंसी का आप लोगों का अनाउंसमेंट हो चुका है, एग्जाम की प्रिपरेशन युद्ध स्तर पर चल रही होगी। इसरो की वैकेंसी का अनाउंसमेंट हो चुका है, डीएफसीसीआईएल के एग्जाम चल रहे हैं, जेएसएससी के एग्जाम की डेट अनाउंस हो चुकी है आप लोगों का। जेएमआरसी जयपुर मेट्रो, डीएफसीसीआईएल, बिजली विभाग, राजस्थान का बिजली विभाग इससे अछूता नहीं है। लगभग बत्तीस सौ पोस्ट की वित्तीय स्वीकृति आप लोग की मिलने वाली है और बहुत जल्दी जेई और एई की वैकेंसी आप लोग की यहां पर आने वाली है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी की मैं यहां पर बात करूंगा जो आप लोग की यहां पर यूपी के अंदर आती है और वो है यूपीपीसीएल जेई और यूपीपीसीएल एई के बारे में। यस जी हां मेरे दोस्तों, वो भी एक बहुत बड़ी वैकेंसी है और उत्पादन यूपी का अछूता नहीं है यहां पर जेई की वैकेंसी के लिए। दूसरी बात, यदि आप लोगों को पता होगा यूपीपीसीएल जेई आप लोगों को पीजीसीआईएल का एग्जाम जस्ट हुआ है। इस साल की मोस्ट अवेटेड अवेटेड वैकेंसी जो है वो यूपी ट्रिपल एस सी जेई की है, जो बहुत जल्दी आप लोग की अनाउंसमेंट होने वाली है। तो और भी अलग-अलग डिपार्टमेंट के अंदर डिग्री और डिप्लोमा की बहुत ज्यादा नंबर के अंदर वैकेंसीज आप लोग की अनाउंस होने वाली है या फिर हो चुकी है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों आप लोग की, की डिग्री या डिप्लोमा मतलब engineering के अंदर स्कोप नहीं है, बथेरा स्कोप है। बट बात वही है, जो मेहनत करेगा वो वही पाएगा, जो सोएगा वो खोएगा। हमारे इलेक्ट्रिकल में एक कहावत है, एग्जाम को जब तक 440 वोल्ट का झटका ना दे दो, जब तक एग्जाम दम ना तोड़ दे, तब तक आप लोग उसके पीछे लगे रहेंगे तो सफलता जरूर आप लोगों को अर्जित होगी। आगे चलते हैं, अब हम लोग बात करते हैं इसके अंदर नेक्स्ट जो हम लोग बात करने वाले हैं आप लोगों की यहां पर, और वो मेन आप लोग की क्या रहने वाली है आप लोगों की, वो मेन रहने वाली है बेटा आप लोग की वो मेन रहने वाली है इस ssc je के अंदर जो आप लोगों का जो पोस्ट है उसके अंदर आप लोगों की सैलरी वगैरह कितनी रहने वाली है। जैसे कि हम लोग बात करें ssc je के अंदर तो काफी अच्छा अमाउंट यहां पर मिलता है। ये सैलरी लगभग टीयर वन सिटीज के अंदर आप लोग की लगभग सत्तर हजार के आसपास होती है। डिपेंड करता है आपको कौन सी सिटीज, सिटीज के अंदर पोस्टिंग मिली। आरआरबी जेई तो ड्रीम जॉब होता है सभी का, बहुत बढ़िया सैलरी आप लोग की यहाँ पर होती है इसके अंदर। डीडीए जेई की अभी वैकेंसी चल रही है, एग्जाम की डेट अनाउंस हो चुकी है आप लोगों की।
और लगभग लगभग आपकी सैलरी का पैटर्न आप लोगों के सामने है। हाउसिंग बोर्ड की जो वैकेंसीज अभी आई हैं उसके लिए भी आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है। आरएसएसबी अधीनस्थ बोर्ड के लिए भी आप लोगों का दिया हुआ है। और बिजली विभाग की एई जेई की लगभग वैकेंसीज, मैंने 3200 वैकेंसीज बोला है, 3200 वैकेंसीज में टोटल डिपार्टमेंट की सारी वैकेंसीज आ गई। टेक्निकल की बात करूंगा तो लगभग लगभग इतनी वैकेंसीज लाइनअप के अंदर है, तो ध्यान रखना। और आरपीएससी आईएन की जो लगभग 600 प्लस वैकेंसीज, 600 का तो ड्राफ्ट भेज दिया गया है, बट इसके अलावा जो आप लोग की वैकेंसीज हैं मान सकते हैं 800 वैकेंसीज के आसपास, 5400 ग्रेड पे, 5400 ग्रेड पे, बहुत ही हैंडसम आप लोगों का ग्रेड पे है। और इस ग्रेड के पे के ऊपर आप लोगों को साथ में गजेटेड का तमगा जरूर मिलता है। तो मेरे दोस्तों यहां पर सैलरी भी काफी हैंडसम आप लोगों की सैलरी है। अब बात करते हैं यहां पर नॉन टेक्निकल के सारे एग्जाम के अंदर सिलेबस क्या-क्या होते हैं। अब बात करें जो अदर स्टेट के, राजस्थान के अलावा जो अदर स्टेट के एग्जामिनेशन होते हैं उनके अंदर मुख्यतः India GK, reasoning, general science, general aptitude, English, Hindi, current affairs, ये आजकल एग्जामिनेशन के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कहीं ना कहीं ये 10% होते हैं, कहीं ये 20% होते हैं, कहीं ये 30% होते हैं, कहीं 40% होते हैं, कहीं प्री इनसे करवाया जाता है और मेंस टेक्निकल से करवाया जाता है। प्री के अंदर इनका वेटेज ज्यादा होता है, मेंस के अंदर टेक्निकल का वेटेज ज्यादा होता है। जी हाँ दोस्तों, नॉन टेक अछूता नहीं है। तो आज की दुनिया के अंदर यदि आप लोगों को इंजीनियर बनना है तो नॉन टेक के ऊपर कमांड जरूर रखनी पड़ेगी और नॉन टेक और टेक के लिए उत्कर्ष से बेहतर कुछ नहीं। ये चीज सूर्य को आप लोगों को यहां पर दिया दिखाने वाली बात आप लोगों की होती है। चलते हैं मोटे मोटा सिलेबस आप लोगों का क्या रहता है, लगभग लगभग आप लोगों का सिलेबस क्या रहता है। यदि आप लोग देखेंगे तो सिविल ब्रांच के अंदर SOM, FM, HM, RCC, steel, transportation, soil, BMC, estimation, survey, environment, TOS, hydrology, OFC, आप लोगों का ओसीएफ जिसको आप लोग ओपन चैनल फ्लो बोलते हैं, ये मेन मेन आप लोगों के सब्जेक्ट्स एग्जामिनेशन के अंदर रहते हैं। ऑटोकेड भी आप लोगों का यहाँ पर अधीनस्थ बोर्ड की, जो हाउसिंग बोर्ड की वैकेंसी है उसके अंदर एड हुआ है। Similarly for mechanical, SOM, FM, HM, TOM, machine design, MD जिसको बोलते हैं, प्रोडक्शन, थर्मोडायनामिक्स, आईसी इंजन, और ये बाकी आईसी इंजन के मैक्सिमम पार्ट होते हैं। इंडस्ट्रियल engineering मैकेनिक्स भी जो है मैकेनिकल के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आप लोगों की। तो मोटे-मोटे तौर पर नॉन टेक टेक्निकल के अंदर ये आप लोगों का सिलेबस रहता है लगभग लगभग सभी एग्जामिनेशन के अंदर। और ऑटोकेड कभी कभार दोनों ब्रांचेस के अंदर ऐड कर दिया जाता है। बात करते हैं इलेक्ट्रिकल की, इलेक्ट्रिकल के अंदर network, basic electronics, power system, machine, measurement, estimation, control system, digital electronics, power electronics, signal system, microprocessor, EMFT, communication, ये जो सब्जेक्ट्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आपको पता है कि किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मैं बात करूंगा यहां पर, तो क्या network, basic electronics, power system, machine, estimation and costing, ये जो सब्जेक्ट्स हैं आप लोगों के बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इन्हीं से ही आप लोगों का लगभग लगभग पूरा पेपर आप लोगों का डिजाइन होता है। अब हम लोग आगे बात करते हैं निर्मल सर के जन्मदिन के अवसर पर एक सुनहरा मौका है आप सभी लोगों के। जी हां, आप सभी लोगों की तेरह तारीख को बढ़ती हुई डिमांड के आधार पर आज चौदह तारीख को जो डिस्काउंट लगाया था दस परसेंट का एक्स्ट्रा, वो आज भी वैलिड रहेगा और ये केवल आप लोगों के प्यार की वजह से हुआ है। और ये दस परसेंट अतिरिक्त डिस्काउंट जो हुआ है, जो उन विद्यार्थियों के लिए होगा जिन्होंने वर्तमान में उत्कर्ष का कोई भी कोर्स आप लोगों का खरीदा हुआ है। ध्यान रखिएगा, अब इस ऑफर पीरियड के दौरान जो है हमारी जो हमारी जो है आप लोगों की कोर्सेज की प्राइस, जो engineering सेक्शन की जो है कोर्सेज की प्राइस क्या रहने वाली है इस आजादी महोत्सव के अंदर, तो एईजेई फाउंडेशन जो है उसकी ऑफर प्राइस केवल और केवल फोर थाउजेंड रुपीज, जेई फाउंडेशन की जो ऑनलाइन प्राइसेस है वो three thousand rupees, JEE foundation Hindi medium वाला बैच है। आरएसएसबी डिग्री लाइव कोर्सेज जो ऑनलाइन कोर्सेज है उसकी प्राइस है आप लोगों की पच्चीस सौ रुपीस। और यदि मैं बात करूं यहां पर, यदि मैं बात करूं आठ सौ rupees are okay RSSB degree live courses की जो प्राइजेस है वो पच्चीस सौ रुपए रहने वाली है। आरएसएसबी डिप्लोमा लाइव कोर्सेज की प्राइस जो है वो दो हजार रहने वाली है इस आजादी महोत्सव में। जी हाँ, आप सभी लोगों को पता है। और ssc je का कॉम्बो पैक जो है आप लोगों का वो दो हजार का होने वाला है। कॉम्बो पैक में पीवाईक्यू, एमसीक्यू बैच और ssc je बैच का रिकॉर्डेड बैच का आप लोगों को ऑफर मिलेगा। लाइव एमसीक्यू बैच जो है वो आठ सौ रुपए का हो चुका है यहां पर। और रिकॉर्डेड कोर्स जो आप लोगों का पहले ज्यादा प्राइस में था वो बारह सौ रुपए में हो चुका है इस ऑफर पीरियड में। और हिंदी का रिकॉर्डेड कोर्स, जी हां, क्वालिटी कंटेंट चाहिए, हिंदी का अलग से चाहिए, ये लीजिए आप लोग, बेस्ट क्वालिटी कंटेंट है। आप भरोसा करके देखिए उत्कर्ष के नाम के ऊपर, निर्मल गहलोत सर के नाम के ऊपर भरोसा कर कर देखिए। सिमिलरली आरएसबी जो इलेक्ट्रिकल engineering के जो आप लोगों के मेनली mechanical engineering की जो पोस्ट निकलती है बिजली विभाग के अंदर आप लोगों की, उसका कोर्स फाइव थाउजेंड रुपीज का है, लाइव कोर्स है। रिकॉर्डेड कोर्स टू थाउजेंड का है। हाउसिंग बोर्ड का जो एमसीक्यू वाला बैच चल रहा है उसकी प्राइस आठ सौ रुपए और आरएसएसबी एमसीक्यू बैच की प्राइस भी आठ सौ रुपए ही आप लोग की रखी गई है मुख्य तौर पर। तो बेटा ये था उत्कर्ष का आजादी महोत्सव, क्या आपने इस आजादी महोत्सव में आप लोगों ने हिस्सा लिया है या नहीं लिया है? तो आज ये एक्स्ट्रा डिस्काउंट पाने का अंतिम मौका है आपके पास में। आज चौदह तारीख है, तो आप सभी लोग जिन्होंने अभी तक कोर्स परचेज नहीं किया है, जो तहे दिल से, मेहनत से, लगन से यहां पर आप लोग की पूरी एग्जाम को क्रैक करने के लिए तैयार है, वो कोर्सेज को जरूर देखिए। यूट्यूब पर आप हम लोग हमारी क्वालिटी चेक कर सकते हैं, उसमें कोई शक नहीं है। तो मैं आपका दोस्त और होस्ट किशोर यादव बस इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूं। सभी लोग ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।